हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की। और आज के दिन अगर देखें तो इसके अंदर जो है ये डोजी कैंडल बनी। यहाँ पर अगर आप देखें थोड़ा सा जूम करके तो आप देख सकते हैं। कल जो है स्पिनिंग टॉप बनी थी, आज डोजी कैंडल बनी। तो ये जो है हमने यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जब गिरावट के अंदर ऐसी कैंडल बनती है तो एक रिवर्सल का साइन हो सकता है अगर मार्केट का साथ रहा तो। कल मार्केट के अंदर छुट्टी है, लेकिन अब ये जो वॉर की न्यूज़ है, अगर वो अगर सब कुछ वहाँ पर ठीक हो जाता है, ये दो दिन में कुछ बैड न्यूज़ नहीं आती, अगर मार्केट संभलता है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि निफ्टी की भी अगर बात करें तो नीचे से उसके अंदर भी इसी तरीके की डोजी कैंडल बनी है, तो निफ्टी में भी बाउंस बैक आ सकता है और साथ साथ इसके अंदर भी बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कहाँ तक जा सकता है। साथ साथ लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है। आज ही इसके ऊपर हमने चर्चा की, इस वीडियो से पहले की वीडियो आप देख सकते हैं, उसके अंदर एफ I S की बात करें, आज ही का जो वो न्यूज़ है, डेटा निकल कर आ रहा है, एफ I S ने अच्छे खासी होल्डिंग इसके अंदर बढ़ाई है। और एफ I S की बात करें तो वो काफ़ी रिसर्च कर कर इन्वेस्ट करते हैं और वो भी थोड़ा सा समय देकर लॉन्ग टर्म कर, तो मतलब कि छोटी अवधि में या फिर लॉन्ग टर्म में इसके अंदर मतलब कि तेज़ी की संभावना तो हो सकती है, भले ही शॉर्ट टर्म के अंदर वॉलेटिलिटी रहे। और अभी भी हमने जैसे कि देखा सपोर्ट तो नज़दीकी दिख रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म की अगर बात करें, लॉन्ग टर्म का मतलब क्या होता है वो भी हमें कई लोग पूछते हैं, तो छः महीने से बारह महीने यानी कि एक साल और उससे ज़्यादा का टाइम, तो अच्छा खासा मतलब कि तेज़ी आने की संभावना रह सकती है, क्योंकि इसके फंडामेंटल अभी जो है वो अच्छे लग रहे हैं कहीं ना कहीं। इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे कल के दिन, फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। अब क्वार्टर फोर के इसके रिजल्ट भी आ सकते हैं। साथ साथ एक चीज़ और है, कई लोग हमें पूछते हैं कि इसके अंदर हज़ार का लेवल और ग्यारह सौ रुपये का लेवल है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट दिख रहा है। जैसे कि हमने चर्चा की कि हज़ार और ग्यारह सौ को अगर ये क्रॉस करता है, वहाँ पर क्लोजिंग देता है, तो उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है, तो वो भी हम देखेंगे। यहाँ पर देखें आज के कारोबार की बात सबसे पहले तो डिलीवरी वॉल्यूम काफ़ी कम यहाँ पर दिख रहा है, वॉल्यूम ही पूरा जो है वो कम दिख रहा है, दो लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है, लेकिन पिछले दिनों में डिलीवरी अच्छी थी, तो वो चीज़ यहाँ पर अभी भी पॉजिटिव दिख रही है। पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो सवेरे नीचे से एक अच्छा खासा बाउंस बैक आया। यहाँ पर सीधे सीधे अगर देखें एक अभी भी जो है डिमांड जोन जो है वो अच्छी खासी दिख रही है नीचे के लेवल के ऊपर, जैसे कि यहाँ पर आप देखें फिर ऊपर गया, फिर पूरे बाजार में जो है पूरे दिन करेक्शन रहा, लेकिन इसके अंदर ये कम वॉल्यूम था, फॉलो अप बाइंग नहीं आ पाई। तो ऐसा लग रहा है कि मार्केट किसी चीज़ का वेट कर रहा है, हो सकता है क्वार्टर फोर के रिजल्ट का। अब यहाँ पर ज़रा देखिए वीकली चार्ट के ऊपर, तो ये ग्यारह सौ रुपये का लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है वो आपको यहाँ पर दिखेगा कि ये वहाँ पर जो है दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है ग्यारह सौ रुपये के लेवल।
हिडनबर्ग की जब से रिपोर्ट आई उसके बाद सिर्फ एक ही हफ्ता था कि इसके ऊपर इसने यहाँ पर क्लोजिंग दी थी, जब इसके अंदर तेज़ी आई थी। दोबारा इसके ऊपर ये जाने की बार बार कोशिश की लेकिन जा नहीं पा रहा था। तो जब भी ये 1100 के ऊपर वहाँ पर फ्राइडे तक क्लोजिंग दे दे, मतलब कि वीकली चार्ट के ऊपर वहाँ पर क्लोजिंग दे, उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि अच्छी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। और इस बार जो है इसने ये जो साढ़े बारह सौ रुपये का लेवल इसने हाई बनाया था उसको भी क्रॉस कर कर ऊपर निकल सकता है, फिर वो पंद्रह सौ से सत्रह सौ तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। और उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे किसी दिन कि वो क्यों वो लेवल जो है वहाँ पर रजिस्ट्रेशन दिख रहा है शॉर्ट टर्म की, हम मतलब कि थोड़े से टाइम की, मीडियम टर्म की बात करें तो। अब ये हमने ग्यारह सौ रुपये का लेवल देखा क्योंकि वहाँ पर दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है और ये हज़ार रुपये के लेवल के ऊपर दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है, इसलिए ये भी इम्पोर्टेंट है। और ये जो है शॉर्ट टर्म की बात है, इस लेवल को पहले ये पार कर दे, उसके बाद जो है ग्यारह सौ लेवल, तो दोनों को पार करे फिर अच्छी तेज़ी आ सकती है। तो इन दोनों लेवल को आप देख सकते हैं, टाइम को ना देखें, लेवल्स को देखें तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, ज़्यादा वो यूज़फुल रह सकता है। कई लोग हमें पूछते हैं कि कब तक तेज़ी आ सकती है, कब तक तेज़ी आ सकती है, तो ये नहीं बल्कि अब जो सपोर्ट और रजिस्टेंस होते हैं वो काफ़ी यूज़फुल रह सकते हैं। और जब भी ये ले दोनों ही लेवल पार करेंगे उसके बाद अच्छी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। और पॉजिटिव चीज़ की अगर हम बात करें तो सबसे बढ़िया जो मुझे दिख रही है वो नीचे के ये आप बार देख सकते हैं। पहले के मतलब कि अच्छा खासा इसके अंदर वॉल्यूम था, अच्छा खासा एक्यूमुलेशन बार बार इसके अंदर हुआ है और ये हमने देखा भी है। जी क्यू जी पार्टनर्स ने भी कुछ शायद इसके अंदर जो है जहाँ तक मुझे याद है हिस्सेदारी बढ़ाई, एफ आई एस ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई, तो ये कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा लॉन्ग टर्म थोड़ा सा टाइम दे तो पॉजिटिव रह सकता है इसके लिए। और यहाँ पर अभी देखें बुलिंजर बैंक तो, तो अभी भी यहाँ पर जैसे कि देखें तो निचली लाइन इसकी नौ सौ रुपये के आसपास है, तो वहीं पर इसको अच्छा खासा सपोर्ट मिल सकता है। उसके नीचे एक भी अगर देखें तो आठ सौ पचहत्तर और आठ सौ रुपये के, आठ सौ पचास के आसपास जो है अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, जहाँ पर इसने पिछली बार सपोर्ट लिया था। और ऐसा क्यों है तो वो हम आर एस आई को हम देखेंगे तो वहाँ पता चलेगा। यहाँ पर अभी देखें तो एम ए सी डी को तो सवेरे जब हमने वीडियो बनाया था उससे थोड़ा सा नीचे आया है ये, तो हल्का सा ये जो बेरिश क्रॉसओवर है थोड़ा सा बड़ा है, ये बार जो है थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन ज़्यादा अभी भी इसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है कहीं ना कहीं। तो अगर तेज़ी आती है, बाउंस बैक आता है, तो वापस से ये जो बार अभी ये नीचे बेरिश क्रॉसओवर हुआ है वो उस तरीके से वापस से एक जो है बुलिश क्रॉसओवर भी बन सकता है। और आर एस आई ज़रा देखें फोर्टी के आसपास आ चुका है ये, तो इसीलिए हमने यहाँ पर चर्चा की कि अगर नीचे आता भी है पचास सत्तर रुपये के आसपास तो वापस से एक अच्छा खासा बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है वहाँ पर। और एक मतलब कि शॉर्ट टर्म की भी बात करें तो एक अच्छा एक जो है स्टॉप लॉस के साथ अगर बात करें तो अच्छा पाँच से सात परसेंट पचास सौ रुपये जो है एक कमाने का मौका मिल सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। अब यहाँ पर ज़रा देखें इसका फिबोनाची के रिट्रेसमेंट ये हमारे नए व्यूअर्स के लिए है। यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो तेज़ी आई थी उसके रिट्रेसमेंट है। प्राइसेस के अंदर थोड़े से जो है चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो नौ सौ रुपये के आसपास का जो लेवल है वहाँ पर 50% का रिट्रेसमेंट है। इस लेवल के आसपास इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। पिछली बार भी जो है इस हफ्ते की अगर देखें बिल्कुल उसी लेवल नौ सौ रुपये के आसपास इसने सपोर्ट लिया और पिछली बार भी इसलिए थोड़ा सा नीचे इसने सपोर्ट लिया था साढ़े आठ सौ के आसपास। उसके नीचे का सपोर्ट जो है आठ सौ दस रुपये के आसपास का दिख रहा है। ये लेवल थोड़ा सा दूर है तो इसके बारे में फ़िलहाल हम चर्चा नहीं करेंगे। और ऊपर की अगर बात करें रजिस्टेंस की तो पहला रजिस्टेंस नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास का दिख रहा है, उसके बाद ये ग्यारह सौ। तो ये मतलब कि टेक्निकल चार्ट कितने यूज़फुल रह सकते हैं वो आप देख सकते हैं। हज़ार और ग्यारह सौ बिल्कुल वही लेवल या फिबोनाची के रिट्रेसमेंट भी उसी लेवल के आसपास यहाँ पर दिख रहे हैं। नौ सौ अस्सी मतलब कि हज़ार रुपये के आसपास, ग्यारह सौ वहाँ पर दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है। तो इन दोनों ही लेवल को अगर पार करता है उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना इसके अंदर भी हो सकती है, जैसे कि हमने चर्चा की। और डेली चार्ट के ऊपर अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देखें, एक से दो दिन की बात करें तो यहाँ पर अभी ये गैप फिल होना बाकी है, जो इसने यहाँ पर एक ये गैप छोड़ा था और ये गैप फिल हो सकता है। बाज़ार के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि बाउंस बैक आ सकता है, तो इसके अंदर भी बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है। और अभी नौ सौ सत्ताईस का प्राइस है, नीचे में पहला इसका सपोर्ट नौ सौ दस रुपये के आसपास का दिख रहा है, दूसरा जो है नौ सौ रुपये के आसपास का, उसके बाद देखें तो आठ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का लेवल। रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस नौ सौ पचास, उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी का लेवल, उसके बाद देखें तो हज़ार से लेकर एक हज़ार और बीस का लेवल। तो ये इसके नज़दीकी शॉर्ट टर्म के लिए सपोर्ट और रजिस्टेंस दिख रहे हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि सोम आ, आज मंगलवार है तो गुरुवार को जो है इसके अंदर एक बाउंस बैक देने की इसकी संभावना हो सकती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कम से कम नौ सौ पैंतालीस रुपये के आसपास जाने की संभावना इसकी रह सकती है। वहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर सकता है। अगर इस लेवल को ये पार करता है तब जो है ये नौ सौ साठ तक भी जा सकता है। और नीचे में सपोर्ट की बात करें तो नौ सौ दस रुपये के आसपास इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। तो कल अगर हो सकेगा तो फंडामेंटली इसके ऊपर चर्चा करेंगे, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। अगर आपने पिछली बार भी जो वो वीडियो है वो नहीं देखा होगा तो। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसकी नहीं आई है तो इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। इसके पहले भी हमने चर्चा की थी, वापस से चर्चा करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.